हलो दोस्तो वेलकम बैक टो नधर वीडियो दोस्तो अगर आपके पास एक्सिस बैंक का एक सेविंग एकॉंट है तो आप अपने एकॉंट के जरिये से अपना एक क्रिट कार्ड कैसे अपलाई कर सकते हैं इस वीडियो में मैं लाइप प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ कि आप एक क्रिट कार्ड कैसे अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना क्रिट कार्ड अपलाई किया देखिए प्री अप्रूब्ड हम चेक करते हैं तो वहाँ पे कुछ भी नहीं बताता है मगर जब अपलाई किया तो मुझे चार प्री अप्रूब्ड क्रेट कार्ड य मीन में से चाहेंगे तो कोई भी apply कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा आपको access mobile जो होता है mobile application उसको open कर लेंगे open करने के बाद उसका जो आप login पिन बना के रखें हैं mpin वो डालके login हो जाएंगे तो चलिए हम यहाँ पर अपना mpin यहाँ पर डालते है उसके बाद login हो जाते हैं यहाँ पर live process करके दिखाने वाला हूँ की apply credit card कैसे कर सकते हैं मुझे एक minute में जो है credit card approved हो गया मैं यहाँ पर live आपको दिखाने वाला हूँ अब आपको यहाँ पर उपर left side में तीन लाइन दिखेगा उस पर click करना है उसके बाद apply now का option मिल मगर यहाँ पर देखिए क्या तरीका आपको अपनाना है दीखे सबसे first में ही आपको credit cards का option मिल जाएगा ठीक है तो आपको उस पर simply click कर देना है click करेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह का interface मिलेगा loading लेगा जितना देर आपको इंतजार करने बोला जाए आपको इंतजार करना ह हमारा loading ले रहा है उसके बाद application प्रिपेर होगा आपको यहाँ पर भी इंतजार करना है उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का options खुल के आएगा welcome यहाँ पर देखिए तीन process में आप यहाँ पर credit card ले सकते हैं देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि 100% paperless three step journey ठीक है उसके बा four exclusive credit pre approved for you देखिए यहाँ पर लिख रहा है ठीक है तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे चार credit card नीचे show हो रहा है इन में से कोई भी हम apply करेंगे तो मुझे मिल जाएगा ठीक है तो सब कदखिए कुछ ना कुछ issuing charge है और कुछ ना कुछ annual fees है तो हम क्या करेंगे जो करेंगे उसके बाद get now का option मिल जाएगा ठीक है यहाँ पर देकि एक चीज़ा और बोलड़ा कि 500 रुपिया का Amazon gift भी मिलेगा तिरी महीना का जमाइटो प्रो हमको free मिलेगा तो get start वाला option पर है क्लिक कर देंगे उसके बाद आपको address चूज करने के लिए आएगा तो आपके bank आपके bank के साथ जो address रहेगा वो यहाँ पर show हो जागा या फिर आप यहाँ पर no करके दूसरा address भी choose कर सकते हैं उसके बाद confirm address करने का option आजागा confirm address वाले पर click कर देंगे उसके बाद कुछ term and condition आपके सामने खुल के आएगा आप I agree पर click कर देंगे I agree पर click करने के बाद आप application यहाँ पर process start होगा process start होने के बाद यहाँ पर देख सकते है application in process यहाँ पर submit हो चुका है successful ठीक है अब यहाँ पर बोला है 2-3 दिन में आपको बताया जाएगा तो guys मुझे 2-3 दिन नहीं लगा फिर मैंने क्या किया अपने access mobile में से log out हो गया उसके बाद फिर से log in करके गया मैं यहाँ पर फिर से मैं अपने card वाले section पर चला गया access mobile login करके तो वहाँ पर जो है मेरा new credit card मतलब की access bank new credit card जो मुझे मिला है वो यहाँ पर देखिए show हो रहा है already ठीक है अब यहाँ पर बोल रहा है कि credit card number भी मुझे मिल गया ठीक है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे आप जो है अपने digital का आप अपने card को activate नहीं कर सकते हैं उसके देख सकते हैं यहाँ पर card number भी मुझे मिल चुका उसके बाद सुबा सुबा मुझे message भी approved का मिल गया